बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Asslam o alaikum। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ ठीक ठाक होंगे। आज मैंने बच्चों के लिए बनाया था लंच बॉक्स में सैंडविच बनाए थे, तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ भी रेसिपी शेयर कर दूँ। ये बहुत ही इजी है और बहुत मज़े का बनता है। आप लोग भी इजीली बना सकते हैं इसको, बच्चों को लंच बॉक्स में दें और शाम की चाय के साथ तो बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो चले हम बनाना बनाना स्टार्ट करते हैं।
ਪੁਰਾਣਾ ਪਿਆ ਸੀ ਤੇ ਪੁਰਾਣਾ।
सबसे पहले मैंने आलू लिए थे, आलू को बॉयल कर लिया है और ये ब्रेड लिए हैं मैंने, देखिए। और जो मसाले लिए हैं, नमक वन टीस्पून, वन टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्च नमक है, काली मिर्च हाफ़ टी स्पून, हाफ़ टी स्पून ज़ीरा और ऑयल लिए है। ऑयल को मैंने प्लेट में डाल लिया ताकि ब्रेड्स पे लगाना आसान हो जाए। आलू को सबसे पहले मैशर से मैश कर लेंगे अच्छी तरह से। तो चलें जी, मैश करके वापस आते हैं। ये देखें, आलू हमने अच्छे से मैश कर लिए हैं। तो अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। ये जो मसाले हमने रखे थे ये अब इसमें डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, अच्छे से मिक्स हो चुका है, सारे मसाले मिक्स कर लिए हैं। अब हम ब्रेड लेंगे और इसको ऑयल में टैप कर लेंगे। ये देखिए, टैप हो चुका है। आपने ज़्यादा टैप नहीं इसमें करना, डिप नहीं करना, बस हल्का सा टैप टैप करना है ताकि ऑयल ज़्यादा लगे भी ना और थोड़ा थोड़ा सा बस इसमें एब्जॉर्ब हो जाए। इसी तरह हम सारे ब्रेड्स को लगा लेंगे। और ये देखें, अब हम एक प्लेट में रखेंगे और इसके ऊपर इसको स्प्रेड कर लेंगे। मेज़ा जो हमने तैयार किया था अच्छी तरह इसके इसको कवर कर लेंगे ब्रेड को। ये देखें, अच्छे से कवर हो चुका है। और इसके ऊपर अब दूसरा रखेंगे और इसको ऊपर से थोड़ा सा प्रेस कर लेंगे। देखिए, इसी तरह बाकी सारे ब्रेड्स में भी लगा लेंगे। और ये हमारा सैंडविच मेकर जो है वो गर्म हो चुका था, अब हम इसमें रखेंगे।
और इसको बंद कर देंगे एक से दो मिनट के लिए। ये देखिए अच्छा सा कलर आ चुका है। ये मैंने एक निकाल लिया था, एक से दो मिनट के बाद मैंने इसको खोला है तो कितना अच्छा इसका कलर आया है, ये आप देख सकते हैं। सैंडविच हमारे रेडी हो चुके हैं। आप लोग भी मेरी रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आएगी। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। नेक्स्ट वीडियो के साथ हाज़िर होंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।